देखें जो हमारी कंपनी की पॉलिसी है ना वो काफ़ी
ट्रांसपेरेंट।
एक पैन
पिज़्ज़ा चाहिए।
मैं हकला हूँ, कोई बीमारी नहीं है मुझे,
normal हूँ। हकलापन बीमारी नहीं है।
disorder है।
मसला ये है कि लोग
इसको बीमारी समझते हैं, बीमारों वाला बिहेवियर करते हैं।
और हमारे साथ।
Stuttering या stammering यानी हकलापन एक छोटा सा स्पीच disorder है और कुछ नहीं है, कोई बीमारी नहीं है। इन्हें कुछ अल्फाज बोलने में मुश्किल होती है, मगर अल्फाज को ख़ुद पूरा करने दें, आप ना बोलें, वरना इनमें ये एहसास पैदा हो सकता है कि मैं ये नहीं अदा कर सकता। हमें इन्हें इस एहसास से निकालना है, मायूस नहीं करना। इनमें भी scientist, writers, professors वगैरह होते हैं। ये लोग किसी से कम नहीं होते, इसलिए इनसे बात करते वक्त एक्स्ट्रा हमदर्दी ना जताएं, बस नेचुरल रहें जैसे सबके साथ रहते हैं। Stammering एक दूसरे से नहीं लगती, बल्कि जीन्स इसकी वजह बनते हैं। ना इसकी वजह स्ट्रेस है, ना और कोई नफ्सियाती मसला। हाँ, इनकी वजह से ये बढ़ सकती है। ये भी मशहूर है कि अंदर कोई शरारती जिन बैठ जाता है या कोई लफ्ज़ बोलने से पहले अगर बच्चे के बाल काट दें तो ऐसा हो जाता है। ये सब अफवाहें और मिथ्स हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं। इसके हल के लिए qualified speech therapist से कांटेक्ट करना चाहिए। यूं ही हर नमाज के बाद सूरह ताहा की 25 से 28 तक की आयात पढ़ ली जाएं तो भी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल फ़ायदा होगा। और ऐसे लोगों को अपनी हकलाहट छुपानी नहीं चाहिए, बल्कि ओपनली सबको बताएं और इसका मुकाबला करें। इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये आपकी ज़ात का एक छोटा सा हिस्सा है, नथिंग एल्स। इसलिए इत्मीनान से बात करें। कोई लफ्ज़ अटक जाए तो कोई क़यामत नहीं आई, आप बात ख़त्म ना करें बल्कि रुक जाएं, रिलैक्स होकर इत्मीनान से लंबा सांस लें और दोबारा बोल लें।